नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे channel Diksha law success mirror में।
दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ rasuka के बारे में। rasuka अर्थात राष्ट्रीय सुरक्षा कानून, या जिसको हम कहते हैं राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम 1980। अंग्रेजी में इसको National Security Act कहा जाता है। तो दोस्तों, अब आपको बताऊंगी इसके बारे में। तो राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम 1980 देश की सुरक्षा के लिए सरकार को अधिक शक्ति देने का एक कानून है, या अधिक शक्ति देने से संबंधित एक कानून है। यह कानून केंद्र और राज्य सरकार को गिरफ्तारी का आदेश देता है। अच्छा, राष्ट्रीय सुरक्षा कानून जिसको rasuka बोलते हैं, यह क्या होता है और इसका कब प्रयोग किया जाता है या कब इसको लगाया जाता है? तो बताऊंगी कि अगर केंद्र या राज्य सरकार को लगता है कि कोई व्यक्ति कानून व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने में उसके सामने बाधा उत्पन्न कर रहा है या आवश्यक सेवा की आपूर्ति में बाधक बन रहा है, तो संबंधित सरकार द्वारा उस व्यक्ति को गिरफ्तार किया जा सकता है या कराया जा सकता है। राष्ट्रीय सुरक्षा कानून जो है ये 23 सितंबर 1980 को इंदिरा गांधी की सरकार के दौरान अस्तित्व में आया। ये कहें कि इंदिरा गांधी की जिस समय सरकार थी उस समय इस इसका निर्माण हुआ और इसको प्रयोग में लाया गया। rasuka का अर्थ है राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के तहत संदिग्ध व्यक्ति को किसी आरोप के लिए 12 महीने तक जेल में रखा जाना। या rasuka का ये भी मतलब है कि ऐसा व्यक्ति जो संदिग्ध लगे राज्य सरकार या केंद्र सरकार को, तो उससे संबंधित अगर ऐसा महसूस होता है कि यह व्यक्ति कार्य में देश को सुचारू रूप से चलाने में बाधक उत्पन्न कर रहा है, तो उसे 12 महीने तक के लिए जेल में रखा जा सकता है। अच्छा, यह अधिनियम केंद्र सरकार और राज्य सरकारों को किसी व्यक्ति को भारत सुरक्षा को नुकसान पहुंचाने, विदेशियों के साथ भारत से संबंधित चोट पहुंचाने, सार्वजनिक व्यवस्था को रखरखाव या आपूर्ति को बाधित करने, ड्यूटी पर तैनात किसी पुलिस ऑफिसर कर्मी पर हमला करने के जुर्म में गिरफ्तार करने की ताकत देता है और rasuka का प्रयोग इसीलिए किया जाता है। अच्छा, राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के तहत या कहें rasuka के तहत संबंधित अधिकारी को यह पावर होती है कि वह यह पावर होती है कि वह संदिग्ध व्यक्ति को बिना किसी कारण बताए हुए 5 दिनों तक कैद में रख सकता है, जबकि अगर विशेष परिस्थितियाँ हो या ज़्यादा खराब परिस्थितियाँ हो तो ऐसे समय में वह अधिकारी उसको 10 दिन तक के लिए भी कैद में रह सकता है। लेकिन अगर इससे ज़्यादा अगर रखना चाहता है तो उसे राज्य सरकार की अनुमति लेनी आवश्यक होती है। फिर आती हूँ आपको कि rasuka यानी राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के तहत गिरफ्तार व्यक्ति सरकार द्वारा गठित किसी सलाहकार बोर्ड के समक्ष अपील कर सकता है, लेकिन मुकदमे के दौरान उससे वकील की सहायता प्राप्त करने का अधिकार नहीं है। और यह कानून सरकार को किसी विदेशी को उसकी गतिविधियों को नियंत्रित करने के लिए, गिरफ्तार करने के लिए या देश से बाहर निकालने की भी शक्ति देता है। यानी कहने का मतलब कि कोई अगर विदेशी व्यक्ति आ रहा है देश में और उसकी गतिविधियाँ कैसी, अगर जैसे किसी सरकार को लगता है कि यह व्यक्ति बाहर से आया हुआ है और इसकी स्थिति संदिग्ध है उसकी, तो सरकार उसकी गतिविधियों को देखता है तथा गतिविधियों को नियंत्रित करने की शक्ति रखता है, गिरफ्तार करने की शक्ति रखता है, ये भी शक्ति तक रखता है कि वह उसे बाहर निकाल सके देश के। जैसे मैं आपको उदाहरण दे सकती हूँ कि हाल ही में कोरोना के चलते हुए जैसे गाज़ियाबाद और दिल्ली में कोरोना के मरीजों का जो डॉक्टर्स इलाज कर रहे थे तो उनसे बदतमीज़ी करने और संक्रमित मरीजों द्वारा अपने कोरोना संक्रमण और अन्य स्वस्थ लोगों को लोगों को नुकसान पहुंचाने के जुर्म में उनके ऊपर rasuka के तहत ही मामला दर्ज किया जाएगा। यानी जैसा हम लोग देख रहे हैं इस समय कि जो आ, क्या कहते हैं, जो कोरोना के मरीज हैं वो डॉक्टरों के साथ बदतमीज़ी कर रहे हैं, दूसरों के तक ये बीमारी पहुंचा रहे हैं, तो उनके ऊपर rasuka के तहत ही मुकदमा दर्ज होगा या मामला दर्ज होगा। फिर आते हैं राष्ट्रीय सुरक्षा कानून NSA यानी National Security Act, सुरक्षा कानून, राष्ट्रीय सुरक्षा कानून या जिसको हम कहते हैं rasuka में यह प्रावधान भी है कि सरकार किसी संदिग्ध व्यक्ति को बिना किसी आरोप के बारह महीने तक जेल में रख सकती है। लेकिन अगर सरकार द्वारा नए सबूत मिलने पर नए सरकार द्वारा नए सबूत भी प्राप्त होते हैं तो वो फिर इस अवधि को बढ़ा सकती है, बारह महीने से अधिक भी उनको जेल पे रख सकती है। और अगर कोई अधिकारी किसी संदिग्ध को गिरफ्तार करता है तो उसे राज्य सरकार को इस गिरफ्तारी का कारण बताना जरूरी होता है। यानी कि अगर कोई अधिकारी किसी को गिरफ्तार करता है संदिग्ध समझ के तो उसे यह जरूरी होगा कि वह राज्य सरकार को कारण बताए कि किस वजह से उसने उसको गिरफ्तार किया। और जब तक राज्य सरकार इस गिरफ्तारी का अनुमोदन नहीं कर देती तब तक गिरफ्तारी की अधिकतम अवधि बारह दिन से ज़्यादा नहीं हो सकती। गिरफ्तारी के आदेश जिला मजिस्ट्रेट या पुलिस आयुक्त अपने संबंधित क्षेत्राधिकार के तहत ही जारी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था rasuka, राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम 1980।